रितिक रोशन और सल्मान खान की दूरियों के बारे में तो हम आपसे चर्चा कर ही चुके हैं लेकिन अब खबरे आ रही हैं कि रितिक और शारुक के बीच भी दूरिया आ सकती हैं वजह है बॉक्स ओफिस पर दोनों की फिल्मों की टक्कर दरसल शारुक के फिल्म रईस अगले साल 26 जनवरी को रिलीज होने वाली है और इसी मौके पर रितिक के फिल्म काबल भी रिलीज हो रही है शारुक ने राकेश रोशन से काबल की रिलीज डेट को आगे बढ़ाने के ले खास मुलाकात की थी जिसका कोई नतीजा नहीं निकला राकेश इस फिल्म की रिलीज तैस समय पर ही रिलीज करने पर अड़े हुए है यही वज़ा है कि आने वाले दिनों में शारुक के मन में रितिक और राकेश के लिए खटास आ सकती है राईस की रिलीज काफी समय से पोस्पोन हो रही है यह फिल्म सुल्तान के साथ ईद के मौके पर ही रिलीज होने वाली थी लेकिन शारुक सलमान से टकर लेने के मूड में नहीं थे अब जब शारुक ने इससे अगले साल रिलीज करने का मन बना लिया तो रित्तिक फिल्म को टकर देने के ले सामने आ गए वेल अब ये देखना काफी दिल्चस्प होगा कि क्या शारुक एक बार फिर से रईस की रिलीज डेट से कोई छेड़ चाड़ करेंगे या फिर अपनी फिल्म के साथ मैदान में रित्तिक को चुनाती देंगे